आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। सी न्यूज चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
थाना एत्मादौला क्षेत्र में कमरा किराए पर लेकर रिटायर्ड दरोगा के मकान में कब्जे का प्रयास किया जा रहा है। थाने में कार्रवाई न होने पर पीड़ित परिवार ने एसपी सिटी से न्याय की गुहार लगाई है।
थाना एत्मादौला राजनगर सादरा में रिटायर्ड दरोगा उदयवीर सिंह के मकान पर कब्जे का प्रयास किया जा रहा है। एतमादपुर के रहने वाले एक व्यक्ति को उदयवीर ने करीब चार महीने पहले दो कमरे किराए पर दिए थे। किराएदार पत्नी बच्चों के साथ रहने लगा। इसके बाद उसने मकान के सभी कमरों पर ताले लगा दिए। किराएदार की मंशा को भांपकर उदयवीर सिंह ने मकान को खाली करने के लिए कहा, लेकिन किराएदार मकान खाली करने के बजाय उल्टी धमकी देने में लग गया है।
जी सर, मेरा मकान था, मेरे पिताजी ने उठाया था किराए पर, रिटायर्ड दरोगा है वो। अब वो किराएदार जो है वो खाली नहीं कर रहा है सर, जबरन हमारे मकान पे रह रहा है और खाली कराने का हमने प्रयास भी किया है तो सर उल्टी सीधी धमकी दे रहे हैं वो लोग। और सर मकान मेरी माता जी के नाम पे है, बोल रहे हैं मकान हम खाली नहीं करेंगे, हमने खरीद लिया, इस तरह की बातें कर रहे हैं सर। और जबरन कब्जा कर रखा है सर उन्होंने।
क्या नाम है जिसमें जो किराएदार है?
चंद्रवीर सिंह नाम है उसका। सर इंस्पेक्टर साहब आए थे, उन्होंने यही बोला था कि ये कोर्ट को, कोर्ट में केस जाएगा, ये तुम लोग भी यहीं रहो, ये भी यहीं रहेंगे तब तक। सर इस तरह से उस मकान में कैसे रह सकता हूँ मैं? मेरे आगे पीछे कोई नहीं सर, मेरी माता जी अकेली है, मैं भी अकेला हूँ, ना मेरा कोई भाई है ना बहन है सर। मैं कैसे रह सकता हूँ उस मकान में?
माता जी आपकी कहाँ रहती हैं?
मेरी मा मेरी माता जी मैनपुरी के पास सर गाँव अपने मायके में रहती हैं, नानी के यहाँ, और मेरे पिताजी अपने गाँव में रहते हैं।
आपके पिताजी? अच्छा।
मूल रूप से एटा के गाँव कुरील के रहने वाले उदयवीर सिंह रिटायर होने के बाद गाँव में रह रहे हैं, जबकि उनकी पत्नी आशा देवी अपने मायके नगला कोठी मैनपुरी में रह रही है। बेटा दीपक दिल्ली में कोचिंग कर रहा है। आरोप है मकान खाली करने की कहने पर किराएदार धमकाने में लग गया है।
सर वो खाली करने को राज़ी नहीं है, हमने उससे बोला भी है, वो खाली नहीं कर रहा है किसी तरह से, जो करना है कर लो, यही बोल रहा है वो।
क्या लग रहा है वो कब्जा करना चाहता है?
जी। जी सर यही लग रहा है सर, वो आता आए दिन कैमरे वैमरे लगवाने की बोल रहा है अपने मकान में, और ऊपर उसने पूरे अपने फ्लोर पे ताला लगा दिया हमारे घर में।
कितने कमरे किराए पर दिए?
सर उसने लिए थे, दो कमरे लिए थे, दो कमरे एक किचन, अब पूरे फ्लोर में ताला लगा रखा है उसने। और आए दिन चाबी माँगता है हमारे कमरों की, ज़रूर बाहर हमारी दुकान वगैरह उनकी चाबी माँगता है कि इनकी चाबी दो वरना पुलिस बुला रही है, इस तरह से बोलता है वो।
मकान पर कब्जे का प्रयास और तरह तरह की दी जा रही धमकियों से रिटायर्ड दरोगा और उसका परिवार दहशत में आ गया है। रिटायर्ड दरोगा ने थाना एत्मादौला पहुंचकर कार्रवाई की पुलिस से मांग की है। दीपक अपनी मां आशा देवी के साथ एसपी सिटी से शिकायत करने पहुँच गया। एसपी सिटी ने कार्रवाई का आश्वासन दिया है। Umesh Sharma, Sea News Agra.